Hello good morning student. Student तो कक्षा नाइन, क्लास नाइन्थ के साइंस में हम लोग अध्याय नंबर बारह, जिसका नाम है ध्वनि, उससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बहुविकल्पी क्वेश्चन को आज देखेंगे, सॉल्व करेंगे, क्योंकि ये न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 जो है इसमें 30 परसेंट क्वेश्चन जो है बहुविकल्पी पूछेंगे। तो आइए हम साउंड चैप्टर से बहुविकल्पी क्वेश्चंस के कुछ टाइप्स देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे ये जो पहला क्वेश्चन रहा स्टूडेंट, तो प्रश्न लिखा है कि किसी माध्यम में विक्षोभ के संचरण को क्या कहते हैं। तो याद रखिएगा विक्षोभ के संचरण को ही हम क्या कहते हैं, तरंग कहते हैं। आप यहाँ पे तरंग का टिक करेंगे, ठीक है स्टूडेंट। तो फिर अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन है ये इस तरीके से, यहाँ पर देखिए ध्वनि तरंग क्या है। तो यहाँ पे लिखा है देखिए अनुदैर्ध्य तरंग है, अनुप्रस्थ तरंग होती है, अनुदैर्ध्य और अनुप्रस्थ दोनों होती है, कभी अनुप्रस्थ तक अनुदैर्ध्य होती है। तो इस तरह से जो ऑप्शन है वो सी वाला ऑप्शन सही होगा कि ये अंशतः अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य दोनों होती है, ठीक है स्टूडेंट। तो फिर ये अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। लिखा है पानी की सतह पर उत्पन्न तरंगे हैं। तो स्टूडेंट याद रखिएगा कि तरंग जो होते हैं दो प्रकार के होते हैं, ध्वनि जो यांत्रिक तरंग भी दो प्रकार के होते हैं, एक अनुप्रस्थ और एक अनुदैर्ध्य। तो अनुप्रस्थ तरंग जो होते हैं वो जल की सतह पर उत्पन्न होते हैं, ठीक है स्टूडेंट। तो फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। ये रहा आपका अनुप्रस्थ तरंग गति क्या होती है। तो इसमें आप ध्यान देंगे कि इस केवल श्रृंग के रूप में होती है या फिर केवल गर्त के रूप में होती है, श्रृंग गर्त दोनों के रूप में होती है, संपीड़न और विलरण के रूप में होती है। तो याद रखिएगा कि अनुप्रस्थ तरंग जो होती है, अनुप्रस्थ तरंगों में श्रृंग और गर्त दोनों का मामला सामने आता है। तो इस तरह से सी वाला ऑप्शन यहाँ पे सही होगा, ठीक है स्टूडेंट। तो आगे हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक शांत जलाशय में कागज की नाव प्लवन कर रही है। अब यदि पत्थर का एक टुकड़ा फेंककर पानी में विक्षोभ उत्पन्न किया जाए तो फिर यहाँ पे ऑप्शन दिया है कि नाव आगे पीछे बढ़ती जाएंगी, पीछे हटती जाएंगी, अपने स्थान पर आगे पीछे करेंगी या अपने स्थान पर ऊपर नीचे करेंगी। तो स्टूडेंट याद रखिएगा कि नाव अपने स्थान पर ही रह करके ऊपर नीचे करेंगी, ठीक है, तरंगे आगे बढ़ती है, माध्यम के कण वहीं पर रुके रहते हैं, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये रहा एक अनुदैर्ध्य तरंग की रचना कैसे होती है। तो याद रखिएगा अनुदैर्ध्य तरंग में संपीड़न और विरलन दोनों होते हैं। तो इस तरह से ऑप्शन यहाँ पे जो है ये सी वाला ऑप्शन सही होगा। एक संपीड़न और एक विरलन से अनुदैर्ध्य तरंग की रचना होती है, ठीक है। तो ये अब अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। लिखा है अनुदैर्ध्य तरंग उत्पन्न की जा सकती है। याद रखिएगा स्टूडेंट कि अनुदैर्ध्य तरंग जो है वो तीनों में, ठोस, द्रव और गैस तीनों में उत्पन्न की जा सकती है, जबकि अनुप्रस्थ तरंग केवल केवल व केवल द्रव की सतहों पर और ठोस में उत्पन्न की जाती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये आवृत्ति का मात्रक है। आवृत्ति होता क्या है? तो प्रति सेकंड किए गए कंपनों की संख्या को ही हम आवृत्ति कहते हैं और आवृत्ति का जो मात्रक होता है हर्ट्ज या प्रति सेकंड प्रति सेकंड भी होता है या एक बटे सेकंड भी कह लेते हैं लोग, ठीक है। तो आप याद रखेंगे कि आवृत्ति का मात्रक प्रति सेकंड होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक ध्वनि तरंग के आवर्त का काल का मान 0.1 सेकंड है तो ध्वनि की आवृत्ति क्या होगी? तो स्टूडेंट आवर्तकाल और आवृत्ति में संबंध होता है एन बराबर एक बटे कैपिटल टी, ठीक है। तो ये जो है एक के बटे zero point zero one second को हम भाग दे देंगे तो ये लगभग इसका आंसर आ जाएगा सौ हर्ट्ज, ठीक है स्टूडेंट। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। फिर ये रहा तरंग में स्थानांतरण होता है, तो याद रखिएगा तरंग जो है ऊर्जा और संवेग दोनों का स्थानांतरण करती है। तरंग के थ्रू ऊर्जा का भी और संवेग का भी दोनों का स्थानांतरण होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। ये लिखा है कंपमान वस्तुओं की आवृत्ति का मात्रक है। तो याद रखिएगा दुनिया की कोई भी वस्तु हो, आवृत्ति है तो आवृत्ति का मात्रक हर्ट्ज होता है ना, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए सेकंड दिया है तो एक बटे अगर सेकंड होता तो फिर वो सही होता, फिलहाल में यहाँ पे हर्ट्ज आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है एक निर्वात पंखे पर 900 चक्कर प्रति मिनट लगा रहा है तो उसकी आवृत्ति है। तो देखिए एक मिनट में 60 सेकंड होते हैं और 60 सेकंड में अगर 900 चक्कर लगा रहा है तो एक सेकंड में कितना चक्कर लगाएगा? तो 900 बटे साठ, हम जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा और नौ नब्बे में छः का भाग देंगे तो पंद्रह आएगा आंसर। तो आपका यहाँ पे जो आंसर होगा वो होगा पंद्रह हर्टेज, ठीक है स्टूडेंट। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। लिखा है एक तरंग एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो तरंग का क्या नहीं बदलता। या प्रश्न याद रखिएगा बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन है ये, कह सकते हो बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। आवृत्ति हर जगह ये पूछा जाता है। तो तरंग की आवृत्ति किसी भी माध्यम में चले जाने पर कभी भी चेंज नहीं होती है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। तो जो अगला क्वेश्चन है वो है दो निरंतर श्रृंगों या गर्तों के बीच की दूरी एल है तो उसका तरंग दैर्ध्य क्या है। स्टूडेंट याद रखिएगा कि इस तरह से अगर तरंगे, ये कौन सा अनुदैर्ध्य तरंगे गति करती है तो ये ऊपर ऊपर जो बनता है ये श्रृंग कहलाता है और ये नीचे नीचे जो बनता है ये गर्त कहलाता है। तो निकटतम श्रृंगों और गर्तों के बीच की दूरी को तरंग दैर्ध्य कहते हैं, उसे लैम्डा से दिखाते हैं। चूँकि यहाँ पे यल से दिखाया गया है तो यहाँ पर तरंग दैर्ध्य यल ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तरंगे किस, किसी एक स्थान से दूसरे स्थान को स्थानांतरित करती है। तो याद रखिएगा तरंग ऊर्जा को, पीछे भी हम प्रश्न में पढ़ चुके हैं ऊर्जा और संवेग को, तो तरंग एक स्थान से दूसरे स्थान तक ऊर्जा का स्थानांतरण करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहा, पुरुष द्वारा उत्पन्न ध्वनि की आवृत्ति होती है। तो स्टूडेंट याद रखिएगा, मनुष्य जो आवृत्ति उत्पन्न करता है वो 20 हर्ट्ज से बीस हजार हर्ट्ज के बीच में इन तरह की ध्वनियों को मनुष्य सुन सकता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे प्रश्न पूछा है उत्पन्न ध्वनि की आवृत्ति क्या होगी, तो याद रखिएगा यहाँ पर मनुष्य जो है पुरुष द्वारा जो उत्पन्न आवृत्ति है इनमें से कोई भी नहीं, ये ऑप्शन सही होगा, ठीक है क्वेश्चन, ठीक है स्टूडेंट। तो नेक्स्ट आगे देखते हैं, तरंग किसी एक स्थान से अन्य स्थान तक राशि एक्स का स्थानांतरण करती है। तो पूछ रहा है वो जो राशि एक्स उसका नाम क्या है, तो याद रखिएगा ऊर्जा। बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो ऊर्जा इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तरंग गति में कण के महत्तम विस्थापन को क्या कहते हैं। तो याद रखिएगा स्टूडेंट, किसी भी तरंग में, तरंग की गति में महत्तम विस्थापन को हम आयाम कहते हैं। आप इन सभी क्वेश्चंस को एकदम अच्छे से याद करिएगा, तो रिवाइज रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तरंग ध्वनि तरंग का वेग महत्तम होगा। तो याद रखिएगा ध्वनि जो है ठोसों में सबसे ज़्यादा चलती है, उसमें कांच में, ग्रेफाइट में सबसे ज़्यादा चलती है, फिर उससे कम तरल में चलती है, फिर सबसे कम गैस में, हवा में और निर्वात में ध्वनि की चाल शून्य होती है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुप्रस्थ तरंग की विशेषता यह है, क्या है इसमें? तो याद रखिएगा अनुप्रस्थ तरंग जो होते हैं वो उसके जो कण होते हैं तरंग संचरण की दिशा के लंबवत कंपन करते हैं। यानी अगर तरंग आगे की तरफ चल रहा है तो उसके जो कण हैं ऊपर नीचे दिशा में। अगर यहीं पे अनुप्रस्थ की जगह अनुदैर्ध्य पूछ देता स्टूडेंट तो उसमें तरंग संचरण जो है माध्यम के कण की दिशा में ही होती है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन रहा, अनुप्रस्थ ध्वनि तरंग गति नहीं करती है। तो याद रखिएगा यहाँ पर अनुप्रस्थ तरंगे जो होती है वो सिर्फ गैस, सिर्फ जो है द्रव की सतहों पर और ठोसों में करती है। यहाँ पे ये हाइड्रोजन एक गैस है तो यहाँ पर ये गति नहीं करेंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट, देखते हैं। तो ध्वनि का तारत्व निर्भर करता है। स्टूडेंट बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो तारत्व क्या होता है? तारत्व किसी भी ध्वनि का वह गुण होता है, तारता लिखा है, तारत्व इसे इंग्लिश में पिच कहते हैं। तो तारत्व जो है किसी वस्तु का या किसी ध्वनि का वो गुण है जिससे किस कोई भी ध्वनि हमें पतली या फिर मोटी महसूस होती है। तो ये ध्वनि की आवृत्ति, ये जो है आवृत्ति पर निर्भर करता है। याद रखेंगे आप इसे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ध्वनि की प्रबलता। तो प्रबलता जो है स्टूडेंट याद रखेंगे, प्रबलता आयाम पर निर्भर करता है। इस प्रबलता की वजह से कोई ध्वनि हमें मोटी या पतली दिखाई देती है, अरे सॉरी सुनाई देती है। तो जिस तरह से हम कह सकते हैं कि महिलाओं के ये एक अगर आप आवाज़ तेज़ किसी को आवाज़ लगाकर बुला रहे हैं तो उसकी प्रबलता ध्वनि की अधिक होगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पे लिखा है अंधेरे कमरे में आप अपने मित्र को उसकी आवाज़ द्वारा पहचानते हैं क्योंकि उसकी आवाज़ में निश्चित होती है। तो याद रखिएगा स्टूडेंट, हम किसी भी आवाज़ को पहचानते हैं गूढ़ता, क्वालिटी, यहाँ पे गढ़ता नहीं गूढ़ता होना चाहिए, क्वालिटी की वजह से, क्वालिटी गूढ़ता की वजह से ही हम भिन्न भिन्न ध्वनियों को हम क्या करते हैं उसको पहचान लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन रहा, सुरीली स्वर की तीव्रता कैसी होती है? तो याद रखिएगा सुरीली स्वर की तीव्रता आवृत्ति पर निर्भर करती है, चूँकि यहाँ पे नहीं शब्द जुड़ गया है तो फिर हाँ आवृत्ति वाला ऑप्शन जहाँ पे रहेगा तो देखिए आवृत्ति वाला सिर्फ ये मिला है यहाँ आयाम पर भी, लेकिन ज़्यादातर जो है सुरीले स्वर की तीव्रता जो है आवृत्ति पर निर्भर करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहा स्टूडेंट, देखते हैं हम, तो हवा, हवा में ध्वनि की तीव्रता होती है। तो याद रखिएगा ध्वनि की तीव्रता हवा में उसकी आवृत्ति के समानुपाती होता है, ठीक है, ये वाला ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक खाली बर्तन को जल से भर दिया जाता है तो उसकी आवृत्ति क्या होती है? स्टूडेंट याद रखिएगा हमेशा अगर कभी भी हम जल से भरते हैं या फिर कोई ठोस वस्तुओं से भरते हैं तो उसकी आवृत्ति बढ़ती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, अगला क्वेश्चन रहा, जब यांत्रिक तरंगों की आवृत्तियाँ श्रव्य सीमा से कम होती है तो क्या कहलाती है? याद रखिएगा स्टूडेंट कि यान, जो श्रव्य तरंगे हैं उनकी जो हर्ट आवृत्ति होती है बीस हर्ट्ज से बीस हजार हर्ट्ज के बीच में होती है। इससे कम अगर जो है तो वो अपश्रव्य जिसे हम इंफ्रासोनिक कहते हैं, और इसके ऊपर है तो पराश्रव्य जिसे हम अल्ट्रासोनिक कहते हैं। तो इसका इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो इंफ्रासोनिक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला वाला ये रहा, किसी वस्तु की गति तथा ध्वनि की गति के अनुपात को क्या कहते हैं? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन रहा, मैक संख्या कहते हैं। किसी वस्तु की गति तथा ध्वनि के गति के अनुपात को हम मैक संख्या के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लिखा है जब स्वरित्र द्विभुज एक की एक भुजा काट दी जाती है तो उसकी आवृत्ति क्या होती है? याद रखिएगा उसकी आवृत्ति जो है क्या होती है, बढ़ जाती है ना। स्वरित्र क्या होता है इसके बारे में हम समझे तो देखिए इस तरह से एक इंस्ट्रूमेंट होता है, यहाँ पे इस तरह से चिमटी नुमा बना रहता है, आप इसी को किसी पर पीट देंगे तो ये तेजी से इधर इधर वाला पोर्शन क्या करता है, कंपन करने लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि 50 चक्कर प्रति सेकंड उत्पन्न हो रही हो तो उसकी आवृत्ति क्या है? एक धर, एक ध्वनि है 50 एक चक्कर प्रति सेकंड के रेट से उत्पन्न हो रही है तो याद रखिएगा कि प्रति सेकंड जो है आवृत्ति का मात्रक है और ये 50 हर्ट्ज ही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो रहा स्टूडेंट देखें ये आ, किसी तरंग की आवृत्ति 200 हर्ट्ज है तथा तरंग की लंबाई 4 मीटर है तो तरंग वेग क्या होगा? तो फॉर्मूला होता है v is equal to N lambda. N जो है आवृत्ति है तो आवृत्ति का मान 200 दिया है और ये जो तरंग दैर्ध्य का मान दिया है 4 मीटर, तो 200 में 4 का गुणा करेंगे तो आंसर जो आ जाएगा वो 800 मीटर हो जाएगा। ठीक है स्टूडेंट, नेक्स्ट क्वेश्चन रहा, दो माध्यमों के अंतरापृष्ठ से टकराकर तरंग की वापस लौटने की जो घटना होती है इसे हम क्या कहते हैं? तो याद रखिएगा इसे हम तरंग का परावर्तन कहते हैं।
तरंगों के वापस लौटने की घटना को तरंग का परावर्तन कहते हैं। तो इसे आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन जो रहा ये, ध्वनि के परावर्तन में जिस नियम का पालन होता है उसका एक भाग है। तो याद रखिएगा परावर्तन आप अगली क्लास टेंथ में भी पढ़ेंगे तो परावर्तन का ये महत्वपूर्ण नियम है कि आपतन कोण परावर्तन कोण के, सॉरी ये नीचे वाला है, आपतन कोण परावर्तन कोण के सदैव बराबर होता है, यानी एंगल आई एंगल आर के बराबर होता है। तो ये प्रकाश में कक्षा दस में भी पढ़ेंगे, यहाँ पे भी याद रखिएगा परावर्तन का ये महत्वपूर्ण नियम है कि आपतन कोण और परावर्तन कोण आपस में बराबर होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं स्टूडेंट। लिखा है स्पष्ट प्रतिध्वनि सुनाई पड़ने के लिए ध्वनि का परावर्तन करने वाली सतह और श्रोता से कम से कम कितनी दूर होनी चाहिए। तो याद रखिएगा परावर्तित वस्तु और श्रोता के बीच की जो दूरी लगभग साढ़े सोलह मीटर, सोलह दशमलव छः मीटर या लगभग सत्रह मीटर लोग कह देते हैं, तो सत्रह मीटर होनी चाहिए। अगर इतना दूर है, कोई अवरोधक है और ध्वनि उत्पन्न करने वाले स्रोत है तो हमें प्रतिध्वनि स्पष्ट सुनाई देगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रतिध्वनि का कारण क्या है। तो याद रखिएगा प्रतिध्वनि ध्वनि के परावर्तन के कारण उत्पन्न होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहा नियमित तथा आवर्ती रूप से कंपित वस्तुओं द्वारा क्या उत्पन्न होता है। तो याद रखिएगा अगर कोई वस्तु नियमित रूप से कंपन कर रही है तो उसके द्वारा जो ध्वनि उत्पन्न होगी वो ध्वनि सुरीली उत्पन्न होगी। ठीक है स्टूडेंट, तो ये आपका अगला क्वेश्चन रहा और ये लास्ट क्वेश्चन शायद है। लिखा है मानव मस्तिष्क में सुनी गई किसी ध्वनि का प्रभाव लगभग कितनी देर तक रहता है। तो याद रखिएगा कि किसी भी ध्वनि को अगर हम सुनते हैं तो हमारे दिमाग में उसका प्रभाव एक बटे दस सेकेंड तक रहता है। कितना? एक बटे दस सेकेंड तक। ठीक है स्टूडेंट, तो आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो मैं आपसे ये गुजारिश करता हूँ कि आप इस वीडियो को लाइक करेंगे और क्लास नाइन्थ के स्टूडेंट जिनको आप ज़रूरी समझते हैं उनके तरफ वहाँ तक ये वीडियो आप क्या करेंगे, शेयर करने की कोशिश कर देंगे। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। अगले दिन हम अगले वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye bye.